यूट्यूब के सभी विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर किरण सिंह फिर से आपके बीच में उपस्थित हुई हूँ। अपना जो हमारा क्लास चल रहा था पहले आ, कुछ क्लासेस मैंने जो है वो साइकोलॉजी की यूट्यूब पे अपलोड करी थी। उसके बाद जो रेगुलर बैच है उसकी रिकॉर्डिंग वाले रूम में ना हो करके दूसरे रूम में जो है वो क्लासेस होने लगी, तो मैं आप तक पहुँच नहीं पाई या आगे की क्लासेस अपलोड नहीं हो पाई थी। बट ये वीडियो एक्सक्लूसिवली मैंने आपके लिए बनाना प्रारंभ किया है। जो भी स्टूडेंट्स यूट्यूब पर जो है मुझसे जुड़े हुए हैं या मेरे साथ हैं, ये वीडियो केवल और केवल उनके लिए है। तो आज इस कड़ी में हम लोग पढ़ेंगे bal vikas को, यानी कि child development को। अब ये जो bal vikas है ये कहाँ कहाँ पे आपके प्रयोग में आने वाला है, अगर मैं बोलूँ तो इसका यूज़ जो है ये बहुत सारी जगहों पे है। केवल हम एक पर्टिकुलर सेगमेंट या किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट की लॉबी या बेल्ट को फॉलो करके ये नहीं पढ़ेंगे। ये जो आपको मैं टॉपिक पढ़ा रही हूँ, ये टॉपिक आपके बहुत सारी जगहों पे काम आने वाला है। जैसे सबसे पहले अगर हम लेते हैं तो आजकल का जो चाम चल रहा है REET के अंदर, राजस्थान के अंदर जो REET का एग्जाम होता है, उस एग्जाम के अंदर आपको ये टॉपिक जो है वो बहुत अच्छे से काम करेगा। Then हम बात करते हैं 2nd grade की। 2nd grade कौन सा? rpsc. जो 2nd grade एग्जाम होता है उसमें भी आपकी ये काम आएगा। थर्डली हम बात करते हैं तीसरा जो है 1st grade, यानी कि ये भी rpsc की तरफ से आयोजित होती है। तो 1st grade के अंदर भी ये आपका जो child development है ये पूरी तरीके से काम आएगा। फोर्थ हम जाते हैं तो हम आते हैं home science, HOME SCIENCE Subject के अंदर। ये एक पूरा बहुत अच्छा सा टॉपिक है child development and mother care का। तो ये टॉपिक जो है आपके वहाँ से उस पर्टिकुलर एरिया को कवर करेगा। नेक्स्ट हम आते हैं आगे की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं कि ये आपको क्या कवर करेगा। तो ये अगेन आपका PSYCHOLOCY Subject, अगर आप साइकोलॉजी विषय को पढ़ रहे हैं तो साइकोलॉजी विषय को भी आपका ये टॉपिक कवर करेगा। तो हम बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं हो रहे हैं, आ, बहुत ज़्यादा अपने को, आ, मतलब बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर नहीं भी देखें तो समराइज करें तो जो हमारा bal vikas वाला ये जो चैप्टर है, यानी कि ये जो टॉपिक है आपका bal vikas child development, इसको हम इतने सारे भागों में कम से कम पढ़ सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो राजस्थान के बाहर रहते हैं, उनको भी या राजस्थान के अंदर भी रहते हैं, CTET, देन आपका आता है UPTET, अदर जो है जो हमारे स्टेट टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट हैं उन सबके अंदर भी ये हमारा जो टॉपिक है ये काम करेगा और ये बहुत अच्छे से आपको तैयार होना चाहिए। तो हम प्रारंभ करते हैं। आज जो हमने यहाँ पे जो लिखा है child development अर्थात बाल विकास जो लिखा है, हम इसका आरंभ कहाँ से करें और क्या पढ़ें, इस श्रृंखला में हम लोग अगर चलते हैं तो आज हम पढ़ेंगे बाल विकास की अवधारणा। मतलब कहाँ से जो है हमारा बाल विकास आता है और क्यों आवश्यकता पड़ी कि हम इस बाल विकास को एक विषय के रूप में अपने इस करिकुलम के अंदर या अपने इस पाठ्यक्रम के अंदर इसको समाहित करके पढ़ाई करें, या हमें ये पढ़ने की आवश्यकता क्यों है, क्यों हम पढ़ेंगे। तो इन सब चीज़ों के लिए हमारे सामने एक तथ्य आता है, अवधारणा, यानी कि बाल विकास है क्या, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है और किन रूपों में देखा जाता है। जब हम अवधारणाओं की बात करते हैं, जब हम बाल विकास के अंतर्गत आते हैं तो हम एक साधारण सा टर्म रखते हैं। हम एक टर्म क्या रखते हैं, जब भी हम बाल विकास की बात करते हैं, ये हमारा बाल विकास संबंधित किससे होता है, व्यक्ति से। ठीक है, ये हमारा जो बाल विकास है वो किससे संबंधित है, एक पर्सन से, एक व्यक्ति से। इस व्यक्ति के जो भी हमारा व्यक्ति है या जो भी एक इंडिविजुअल पर्सन है, जब इसके अंदर किसी भी प्रकार का शारीरिक तथा मानसिक, किसी भी प्रकार का शारीरिक तथा मानसिक विकास जब उजागर होने लगता है या विकास का उदय, जिसको हम बोल सकते हैं प्रस्फुटन, आरंभ होने लगता है, तो ऐसी जो सिचुएशन होती है, जो हमारा उदय या प्रस्फुटन होता है, यही क्या कहलाता है, हमारा बाल विकास।
ठीक है? अब कोई भी व्यक्ति है, मान लीजिए एग्जाम्पल लीजिए, मैं ही हूँ, मैं यहाँ तक हूँ, मेरी पर्सनालिटी ये है, मेरा व्यक्तित्व ये है, ज्ञान में मैं यहाँ इस अंक तक आती हूँ, बोलचाल साधारण भाषा में मैं हूँ नहीं हूँ, मेरी पिच कैसी है, मेरी लैंग्वेज कैसी है, मेरी नॉलेज स्केल कैसी है, डिलीवर करने का तरीका कैसा है, मेरे हाव भाव कैसे हैं, इन सबको मिला करके क्या बना है, मेरा अपना व्यक्तित्व बना है। तो जब हम मानव की बात करते हैं, जब हम व्यक्ति की बात करते हैं, तो हम ये मान सकते हैं कि bal vikas जो है, जो bal vikas है वो किसी भी व्यक्ति के जो शारीरिक और मानसिक विकास जो उसके अंदर होता है उसका एक उद्भव, उदय या प्रस्फुटन होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, bal vikas कहते हैं। अब ये जो हमारा प्रस्फुटन होता है या जो हमारा उदय होता है या उद्भव होता है, अगर हम देखें तो विकास के दृष्टिकोण से यही हमारा जो है क्या होता है, इस अवधारणा को हम यहाँ से हटाते हैं तो ये जो हमारा प्रस्फुटन है या विकास है, यही हमारा भावी जीवन का आधार बनता है। भावी जीवन का आधार कौन बनता है? हमारा bal vikas, जिसके ऊपर हमारी शारीरिक और मानसिक विभिन्न प्रकार की विकासात्मक प्रक्रियाएं होती हैं। उन विकासात्मक प्रक्रियाओं से गुजर करके हमारा अपना व्यक्तित्व जो है वो तैयार होता है और वो व्यक्तित्व हमारे भविष्य के जो हमारा भावी जीवन है, भविष्य का जो हमारा जीवन काल है, उसको एक दर्पण के समान प्रस्तुत करता है, उसका एक आधार यानी कि उसकी एक नींव के समान होता है, एक नींव की तरह होता है। हम आगे चलते हैं। ये तो बेसिकली कि हमारा जो bal vikas है उसका उद्भव जो है वो किस रूप में हुआ। जब हम आगे की श्रृंखला में चलते हैं, bal vikas की बात करते हैं, तो जो हमारा बाल्यकाल होता है, बाल्य काल, ये जो हमारा बाल्यकाल है, इस काल को हम लोग बोलते हैं बाल्यकाल को, जो हमारा बाल्यकाल होता है, इस काल को अगर हम देखें तो इसे हम कहते हैं शिक्षण काल। शिक्षण काल हम क्यों कहते हैं? मैंने अभी आपको जो है अपने जो वक्तव्य दिए, मैंने अभी कुछ स्टेटमेंट्स आपके सामने प्रस्तुत किए। मैंने आपको एक शब्द बोला है कि भावी जीवन का आधार जो है हमारा bal vikas होता है। और भावी जीवन का आधार कैसे बनता है? व्यक्ति के अंदर जब उसके शारीरिक और मानसिक जब विकासात्मक कार्य जो है वो सक्रिय होते हैं, यानी कि उनमें विकासात्मक कार्य जो है वो क्रियाशील होते हैं तो उनसे हमारा क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें जो है हम लोग सीखते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग ग्रहण करते हैं, कुछ टेम्परेरीली हम लोग अपने पास लेते हैं, कुछ चीज़ों को या कुछ विकासात्मक कार्यों को हम लोग लाइफ लॉन्ग अपने पास रखते हैं। अर्थात ये जो हमारा बाल्यकाल होता है ये एक शिक्षण का काल होता है। हम इसमें बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। सीख करके अगर हमें लगता है कि ये हमारे लॉन्ग यानी कि आगे तक चलने के लिए कारगर सिद्ध होंगी तो हम उनको अपने आदतों में, हम उनको अपने स्वभाव में, हम उनको अपने व्यक्तित्व में, हम उनको अपने माइंड के कहीं एक स्टोरेज बॉक्स में, कहीं ना कहीं हम उनको अपने व्यक्तित्व में समाहित करते हैं और उनको अपने पास रखते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो तत्कालीन हमें रिक्वायर्ड होती हैं, अर्थात थोड़े समय के लिए जो उस समय के सिचुएशंस हैं, जो उस समय की परिस्थितियाँ हैं या जो उस समय की रिक्वायरमेंट्स हैं, उन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग जब हम उनको अपने पास जो है उन विकासात्मक कार्यों को प्रयोग में लेते हैं और तत्क्षण प्रयोग करने के बाद हम भूल जाते हैं कि हमने ये काम भी किया था या इस वजह से हमारा ये विकास हुआ, तो वो जो तत्कालीन या हमारा जो भूलने वाला है या खोने वाला भी जो विकास होता है वो भी कहीं ना कहीं हमारे आगे के भविष्य को निर्धारित करता है। तो छोटे पर यानी कि बाल्यकाल पे जो विकास हमारा हो रहा है, हम अगर टुकड़े टुकड़े में उनकी गिनती करना चाहें, अगर हम ये सोचें कि हम आ, आ, कितने भाग हमारे विकास के होंगे, कहाँ कहाँ से हो रहा है, हमारी उंगलियाँ बढ़ रही हैं, हमारे नाखून बढ़ रहे हैं, हमारे लिप्स की साइज बढ़ रही है, हमारे आवाज़ों में बैलेंस हो रहा है, आ, मेरी वोकेबुलरी थोड़ी हिल रही है, भाषा में मैं ये सीख रही हूँ, थोड़ा सा मैं ये छोड़ रही हूँ, थोड़े मेरे पिच जो है वो साउंड हो रहे हैं, थोड़ा सा मुझे इसमें जोर डालने की ज़रूरत है, मेरी हाइट थोड़ी सी छोटी है, थोड़ी सी बड़ी है, हाइट के अकॉर्डिंग मेरा वेट इतना है, ये है। अगर हम इतने सारे जो है जो हमारे विकासात्मक कार्य हैं, हम इनको अगर आकलित करना शुरू करें तो शायद हम इंडिविजुअली यानी कि एक एक रूप में इनका आकलन बहुत मुश्किल से कर पाएंगे या हम शायद ना कर पाएं। इसी वजह से जो हमारा विकास है, बाल विकास अगर हम लोग देखें तो बाल विकास हमारे विभिन्न पक्षों को, यानी कि ये जो शिक्षण काल है, शिक्षण काल में विभिन्न पक्ष होते हैं। कौन से विभिन्न पक्ष होते हैं? आप लोग इससे बिल्कुल रूबरू होंगे या आप लोगों को इस बात की जानकारी होगी कि ये विभिन्न पक्ष हमारे कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से हैं जो हमारे विकास होते हैं। पॉइंट वाइज भी अगर हम लोग लिखना चाहें तो हम इनको पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। सामाजिक विकास, ठीक है, सबसे पहला अगर हम लोग देखें तो हमारे पास क्या होता है? सामाजिक विकास, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, चारित्रिक विकास, सांस्कृतिक विकास, भाषा विकास। सामाजिक, शारीरिक, मानसिक, सांस्कृतिक, भाषा, नैतिक, ये क्या है? ये विकास के जो है वो विभिन्न पहलू हैं या विभिन्न प्रकार के पक्ष हैं जिनमें हम जो हमारे छोटे-छोटे जितने भी विकासात्मक कार्य हैं या जितने भी विकास हमारे होते हैं हम उनको इनमें जोड़ सकते हैं। मैंने अभी आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि शरीर के जो हमारे हाव भाव हैं, अब जैसे उम्र के साथ-साथ नाखूनों का बढ़ना या उंगलियों के साइज का बढ़ना या उसके साथ-साथ बालों का बढ़ना, गर्दन का बढ़ना, मोटा होना, छोटा होना, ये क्या है? ये विभिन्न प्रकार के जो है हमारे शारीरिक विकास हैं। तो अलग-अलग अध्ययन ना करके हम इन सब का जो भी विकास बालक के शरीर के विकास से जुड़ा हुआ होता है, इन सभी विकासों को हम किसमें डाल देते हैं? शारीरिक विकास के अंतर्गत डालते हैं। मनोवैज्ञानिक विकास यानी कि वो सीखता है, जो लर्निंग का प्रोसेस है उसका, किस एज में किस तरीके से सीख रहा है, क्या-क्या परिवर्तन उसके अंदर देखा जा रहा है, वो स्वतः ही सीख रहा है या किसी के हेल्प के अनुसार सीख रहा है। तो जब इस तरीके के हम लोग उसके अंदर यानी कि बालक के अंदर चेंजेस देखते हैं, डेवलपमेंट देखते हैं, विकास देखते हैं, तो उनको हम किस में लेते हैं? मानसिक विकास में। धीरे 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 जो हमारा बच्चा है उसके जो है वो चरित्र का भी निर्माण होता है और उस चरित्र के निर्माण से जब वो अपने आप में एक व्यक्तित्व को जो है निखारने की कोशिश करता है, अपने आप को दूसरों के सामने साबित करने की कोशिश करता है, अपने आप को समाज और पारिवारिक दायरे में ला करके एक विद्यालयी शिक्षा के द्वारा वो अपने आप को निखारने का प्रयास करता है, इन सबको हम क्या कहते हैं? चारित्रिक विकास कहते हैं। अब ये टर्म्स हमारे पास आए, यानी कि विकास, देखिए विकास में एक विकास कोई सा भी, उसको हम लोग bal vikas नहीं कह सकते हैं, ठीक है। अगर कोई भी एक विकास इनमें से हो रहा है तो इसको हम लोग कतई bal vikas नहीं बोलेंगे। जो इनका कॉमन यानी कि कंबाइन जो रूप होता है जो कॉम्बिनेशन होता है, ये जो आपके सामने इतने सारे विकास हैं, इन सब का कंबाइंड पाउच या पैकेट या हैम्पर जो है, ये क्या कहलाता है? बाल विकास की ओर हमारे को अग्रसर करता है। अब हमारे सामने कुछ तथ्य ऐसे आते हैं जिनको हमें समझना बहुत जरूरी है। पहले हमने बोला बाल्यकाल क्या है, शिक्षण का काल होता है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, जो हमारा बाल्य काल होता है, यानी कि जो हमारा बाल विकास होता है, अगर हम लोग देखें तो इसमें जो विकास की जो गति होती है या विकास की जो स्थिति होती है, इसमें जो है वो त्रिध्रुवी प्रक्रम जो है वो हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन शामिल होते हैं। तो इस विकास के क्रम में अगर हम लोग देखें तो हमारे पास सबसे पहले जो होते हैं बालक के पास या किसी बच्चे के पास, सबसे पहले जो होते हैं वो होते हैं बालक के माता और पिता, ठीक है, उसके विकास के क्रम को अग्रसर करने के लिए यहाँ पे हम डाल देते हैं bal vikas. माता और पिता होते हैं, माता और पिता में ही हम क्या ले लेते हैं, परिवार को भी ले सकते हैं, ठीक है। माता और पिता जो है हमारे बाल विकास में जो है, अगर हम लोग त्रिध्रुवी, मैं यहाँ पे मेंशन कर देती हूँ, त्रिध्रुवी प्रक्रम, थ्री डायमेंशनल फेज की जब हम बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले हमारे यानी कि बालक के माता पिता आते हैं। दूसरा अगर हम लोग आए तो दूसरा हमारा जो है, अगर मैं देखूं तो समाज आता है, और समाज के अंदर हम बात करें अगर तो पड़ोसी, पड़ोसी, रिश्तेदार, ये आते हैं। तीसरे में हम आते हैं तो तीसरा जो हमारा जो त्रिध्रुवी प्रक्रम का भाग होता है वो होता है हमारा शिक्षक। जब हम शिक्षक की बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कि एक अकेला शिक्षक ही जो है वो बच्चे के विकास में सहायक होगा। शिक्षक के साथ-साथ विद्यालयी वातावरण, विद्यालयी वातावरण साथ में मित्र मंडली, ये भी कहीं ना कहीं बालक के विकास में अपना हेल्प करती हैं या बालक के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में जो है वो आ, अपना योगदान देती हैं। जब हम तीनों की बातें करते हैं, यानी कि हमने बाल विकास के अंदर माता पिता की बात की, हमने बाल विकास के अंदर समाज की बात की और हमने बाल विकास के अंदर शिक्षक की बात की। जब हम इन तीनों को जोड़ने का प्रयास करते हैं, अर्थात हमें क्यों आवश्यक हुआ कि हम इन तीनों को अलग-अलग पढ़ें, या हम इन तीनों को कैसे जान पाएंगे कि किस रूप में या किस तरीके से ये लोग बालक की पर्सनालिटी को, बालक के व्यक्तित्व को निखारने का प्रयास कर सकते हैं, या बालक को वो किस तरीके से समझे, कहाँ किस तरीके से उसको जो है विकसित करना है, किस लेवल पे विकसित करना है, बालक के शारीरिक विकास पे किस तरीके से कार्य करना है, बालक का मानसिक विकास कैसा होगा, बालक के चरित्र को कैसे निखारा जा सकता है, उसमें नैतिकता कैसे डाल सकते हैं, या उसके भाषा विकास के लिए क्या काम कर सकते हैं। तो इन सब को जानने के लिए हमारे पास एक शाखा आई जिसे हमने मनोविज्ञान व्यवहार कहा। यानी कि इन तीनों के लिए हमारे पास एक शाखा उत्पन्न हुई जिसको हमने कहा मनोविज्ञान व्यवहार। क्या कहा हमने? इसको हमने कहा मनोविज्ञान व्यवहार, अर्थात साइकोलॉजिकल बिहेवियर। हमने क्या कहा? हमारे सामने जब माता-पिता, समाज और शिक्षक इन तीनों के जो है समन्वित रूप से जब बालक के विकास की बात सामने आई तो हमारे पास एक टर्म आया मनोविज्ञान व्यवहार या साइकोलॉजिकल बिहेवियर। इसके अंदर हम लोग इन तीनों को समाहित करके या इन तीनों के पॉइंट ऑफ व्यू से बालक के विकास की बात करने लगे। ठीक है, जब ये बालक के विकास की बात करने लगे, हमारे पास साइकोलॉजिकल बिहेवियर नामक ये टर्म आ गया, अर्थात हमारे पास मनोविज्ञान व्यवहार नामक एक टर्म आया। तो इसी व्यवहार साइकोलॉजिकल बिहेवियर या मनोविज्ञान व्यवहार से हमारे पास एक आगे और एडवांस टर्म आया और एक स्वतंत्र जो है वो विषय के रूप में हमारे पास एक विषय आया, इसको बोला गया bal manovigyan. इसी को बोला गया bal manovigyan, यानी कि यही आगे चल के एडवांस हुआ और बना child psychology, ठीक है। ये क्या बना? Child psychology. धीरे धीरे समय बीतता गया और समय बीतने के साथ साथ बहुत सारी ऐसी क्रियाएं होती गईं जिनमें हमें बहुत सारे अपग्रेडेशन की जरूरत पड़ी, अर्थात हमें बहुत सारी चीजों में अपने आप को समय के अनुसार, वातावरण के अनुसार, एज पर डिमांड, यानी कि बालक की आवश्यकता क्या है विकास के क्षेत्र में, उन आवश्यकताओं के मद्देनजर हमें और बहुत सारे कार्य करने पड़े। और उन बहुत सारे कार्यों के दौरान चूंकि हमारे पास एक child psychology नाम से स्वतंत्र विषय जो है वो आ चुका था, तो बहुत सारे इनमें क्या है, child psychology जो हमारे पास विषय आया, या हिंदी में हम bal manovigyan इस विषय की बात करते हैं, तो ये जो हमारे पास आया इनमें जो है वो शोध कार्य ये निरंतर कंटिन्यू रहे। शोध कार्य हमारा जो है बाल विकास के क्षेत्र में ऐसा नहीं है कि एक बार स्वतंत्र विषय हमने दे दिया उसके बाद हम स्टॉप ही हो गए, हम भूल ही गए कि इस विषय में हमें आगे क्या करना है या क्या और नया इसमें डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है, हम भूले नहीं और ना ही हमने उसको छोड़ा। हमारे जो शोध कार्य अर्थात रिसर्च वर्क जो है वो क्या हो गए, आगे तक कंटिन्यू हमारे चलते रहे। और यही रिसर्च वर्क या शोध कार्य जो हमारे आगे तक चलते रहे, इन्हीं से हमारे पास एक नए टर्म का उद्भव हुआ और हमारा जो साइकोलॉजी, child psychology था अर्थात bal manovigyan था, इसको एक नया नाम दिया गया या नया ट्रेंड दिया गया जिसको हमने कहा bal vikas अर्थात child development. ओके, जो हमारा child psychology था उसी को हमने जो है अपने विभिन्न प्रकार के अनुसंधानों के माध्यम से, विभिन्न प्रकार के शोधों के माध्यम से अलग-अलग रिसर्च को फॉलो करते हुए हमने एक स्वतंत्र नाम पहले भी दिया था और उसी को और अपग्रेड कर दिया और अभी आधुनिकतम समय में हम इसे क्या नाम से जानते हैं, bal vikas के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा एक मोटी मोटा जो है वो अवधारणा जो है वो आई। अब हम आगे देखते हैं ये bal vikas बेसिकली है क्या। जैसे कि आपने देखा bal vikas, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, सिंपल अगर मैं बात करूं bal vikas की, तो bal vikas बेसिकली दो रूपों में हमें दिखेगा। bal vikas जब हम बात करेंगे तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ दो चीजें जो है वो साफ-साफ दिख रही हैं। एक है आपका बाल प्लस दूसरा है विकास।
अब ये क्या होता है, बाल क्या है यानी कि बालक कौन है और विकास क्या है। तो जब हम बालक की बात करते हैं, देखिए बहुत समझने वाली बात है, आप इन चीजों को समझिए। जो साइकोलॉजी का मैंने देखा है कि एक हवा सा बना रखा है, आप लोग बहुत चिंतित रहते हैं कि मनोविज्ञान कैसे पढ़ेंगे या मनोविज्ञान बहुत इंपॉर्टेंट है, है इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना चाहिए। लेकिन एक चीज आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ये जो हमारा मनोविज्ञान है इसको जितना आप व्यवहारिक दृष्टिकोण देंगे, अर्थात व्यवहारिक दृष्टिकोण से क्या तात्पर्य है कि आप रटिए मत इसको, आप इसको पढ़िए और समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। आप इसको जितना प्रैक्टिकली समझ सकते हैं, आप जितना अपने आप को उस सिचुएशन में रख सकते हैं, आप जितना प्रैक्टिकली इसको देख सकते हैं, जब इनको देख करके आप सीखने का प्रयास करेंगे तो ये आपको इजी लगेगा। अगर आप ये केवल किताबों में पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद रटने का प्रयास करेंगे तो ये, ये आपके लिए बहुत टफ होने वाला है, ये आपके लिए बहुत आ, कठिन विषय के रूप में सामने आएगा। चलिए हम आते हैं, हमने कहा बाल और विकास, इन दो शब्दों से मिलकर के हमारा बाल विकास बना है। अब ये बालक कौन है, बाल का मतलब बालक कौन है, तो ध्यान रखिएगा बालक की जब परिभाषा दी जाती है तो 12 वर्ष तक की आयु, अर्थात जन्म से लेकर के जन्म से लेकर के 12 वर्ष तक की आयु का जो बच्चा होता है उसे हम क्या कहते हैं, बालक कहते हैं, ठीक है। अब इसमें लिंग कोई भी हो सकता है, स्त्रीलिंग पुल्लिंग। अपन बालक जो है ये दोनों लिंगों के लिए यूज करते हैं, यानी कि चाइल्ड हम लोग जो है वो दोनों लिंगों के लिए यूज करते हैं, इसमें स्त्री और पुरुष नहीं होते हैं, ठीक है। तो हमने कहा कि बालक जो होता है वो 12 वर्ष तक की आयु, बारह वर्ष तक की आयु का जो बच्चा होता है उसको हम क्या कहते हैं, बालक कहते हैं। लेकिन हम इसको पढ़ रहे हैं, हम बालक को बाल विकास के अंतर्गत पढ़ रहे हैं। तो बाल विकास के अंतर्गत जब हम पढ़ेंगे तो हमारा बाल विकास ये कहता है, बाल विकास, बाल विकासानुसार इसको कर लेते हैं। बाल विकास के अनुसार क्या है, गर्भ धारण से परिपक्वावस्था, गर्भधारण से परिपक्वावस्था तक पहुँचने वाला जो भी बालक होता है वो क्या होता है? हमारे बाल विकास के अंदर में बालक होता है। ठीक है, तो बाल विकास के अंतर्गत गर्भधारण से लेकर के परिपक्वावस्था तक जो बालक है वो हमारे लिए यहाँ पे एक बालक है। जब हम विकास की बात करते हैं तो विकास हमारी क्या होती है? ऐसा नहीं है कि कोई चीज है ये या कोई सामान है, नहीं, ये क्या होता है? विकास एक प्रक्रिया होती है। विकास क्या होती है? It is a process. विकास हमारा क्या है? एक प्रक्रिया होती है जो अगेन क्या होती है? क्रमिक होती है। ये जो विकास हमारा होता है, ये हमारा विकास एक प्रोसेस के रूप में होता है, एक प्रक्रिया के रूप में होता है, जिनमें कुछ क्रम डिफाइंड किए जाते हैं। उन क्रमिक भावों के आधार पर हमारा क्या होता है? विकास होता है। अब ये जो विकास होता है, इसमें जो क्रमिक भाव हमारे को देखने को मिलते हैं, ये क्रमिक क्या होते हैं? ये क्रमिक हमारे विभिन्न प्रकार के परिवर्तन होते हैं। जो भी परिवर्तन बालक के अंदर आता है वो क्या होता है? क्रमिक होता है। ठीक है, अब जब हम इसको क्रमिक कहते हैं, यानी कि विकास की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? क्रमिक कहते हैं। तो इस विकास की प्रक्रिया को अगेन हम लोग थोड़ा सा देखने का प्रयास करेंगे। ओके, हाँ चलिए हम इसको थोड़ा सा देखने का प्रयास करते हैं। हमने कहा कि जो विकास है ये एक प्रक्रिया होती है, यानी कि ये एक प्रोसेस होता है जो कि क्या होता है? क्रमिक होता है। तो ये जो क्रमिक प्रोसेस होता है, इसके भी जो है ये क्या होते हैं? दो भाग होते हैं। इस क्रमिक प्रोसेस के दो भाग होते हैं। अब दो भाग कौन से होते हैं? पहले भाग को हमने बोला कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट, और जो दूसरा प्रोसेस होता है इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट। पहला भाग जो हमारा हुआ, जो क्रमिक हमारा जो परिवर्तन का क्रमिक भाग है, पहला जो हमारा भाग होता है उसको हमने बोला कंस्ट्रक्टिव, और जो दूसरा भाग है उसको हमने क्या बोला? डिस्ट्रक्टिव। डिस्ट्रक्टिव और कंस्ट्रक्टिव से क्या मतलब होता है? कंस्ट्रक्टिव हमारा रचनात्मक होता है, इसे हम बोलते हैं रचनात्मक विकास।
जबकि डिस्ट्रक्टिव हमारा होता है विनाशात्मक विकास। अब ये दो अच्छे टर्म्स आप लोगों के सामने आ गए, है ना? आए, दो अच्छे टर्म्स आए, यानी कि आपके सामने दो टर्म आए। पहला टर्म आया कंस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट और दूसरा टर्म आया डिस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट। एक होता है रचनात्मक विकास और दूसरा क्या होता है विनाशात्मक विकास। अब मैं आपको बताऊंगी ये रचनात्मक विकास और ये विनाशात्मक विकास बेसिकली आपके लिए किस तरीके से प्रयोग में लिए जाते हैं, आपके लिए नहीं, हमारे बाल विकास के लिए, हमारे बच्चों के लिए कैसे प्रयोग में लिए जाते हैं। रचनात्मक विकास की जब हम बात करते हैं तो इसमें हम बात करते हैं विभिन्न प्रकार के विभिन्न कौशलों एवं ज्ञान की प्रवृत्तियां, विभिन्न कौशलों एवं ज्ञान की प्रवृत्तियां, जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में अगर लेके चलें तो हम इनको बोलते हैं सीखना। जब भी हम हमारे अंदर जब रचनात्मक डेवलपमेंट होते हैं, रचनात्मक विकास होते हैं बालक के अंदर, अलग-अलग नए-नए तरीके के नॉलेज को वो गेन करता है, ज्ञान को वो अर्जित करता है, किसके बेसिस पे? खुद के कौशलों के। मैंने आपको एक शब्द बोला था कि हम जब भी विकास की बात करते हैं, विकास हमेशा जो है वो व्यक्तित्व को इन्फ्लुएंस करता है। तो हर एक बच्चे का अपना खुद का व्यक्तित्व वो बनाता है और वो व्यक्तित्व ज्ञान कम ज्यादा सभी में होता है, लेकिन जो व्यक्ति का अपना खुद का कौशल होता है, यानी कि उसकी जो इंडिविजुअल स्किल होती है, जो उसकी पर्सनल स्किल होती है, वो उसको एक पथ पे अग्रसर करती है और हर कार्य को वो सीखता है और सीखने के बाद जो उसे ज़रूरी लगता है उसमें स्थायित्व लाता है और जो उसके काम का नहीं होता है उनमें वो अस्थायित्व लाता है और उनको अपने हाथ से अलग करता है। जो ज़रूरी होता है, अर्थात बालक जिस ज्ञान को या जिस कौशल को अपने स्थायित्व में प्रयोग में लेता है, उसको वो भविष्य में जब जब ज़रूरत होती है तब तब उसका प्रयोग करता है और उसके प्रयोग से वो अपने आप को आगे लेकर के चलना चाहता है। अर्थात वो क्या करता है, सीखता रहता है और सीखते सीखते वो क्या करता है, आगे बढ़ता है।
अब यहाँ पे एक टर्म आता है, आगे बढ़ता है। तो आगे किस तरफ बढ़ता है? आगे बढ़ने का जो इसका जो बालक का जो ग्राफ होता है वो क्या होता है? ऊपर की तरफ। अर्थात पहले वो चलना, सॉरी, पहले वो बैठना सीखता है, है ना, उसके बाद फिर वो घुटनों के बल चलना सीखता है, फिर वो थोड़ा खड़े होना सीखता है, फिर खड़े होने के बाद चलना सीखता है दो पैरों पे, फिर चलते चलते वो दौड़ना सीखता है, फिर दौड़ने के बाद वो अपने इंद्रियों को थोड़ा सा काबू में करता है, वो समय के अनुसार स्पीड मैनेज करता है। तो ऐसे जो हमारी प्रक्रियाएँ होती हैं विकास की, उन सबको जो भी हम इस प्रक्रिया के अंदर सीख रहे हैं, ये क्या हो रहा है, हमारे को आगे से आगे लेकर के जाता है। अब दूसरे टर्म में आइए, हमने कहा विनाशात्मक विकास। ये जो डिस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट है ये हमें क्या करता है, ये हमें कहीं ना कहीं ये प्रौढ़ावस्था, प्रौढ़ावस्था से वृद्धावस्था, प्रौढ़ावस्था से वृद्धावस्था की प्रवृत्ति इसमें क्या होती है, प्रबल हो जाती है। अर्थात हम जब बात कर रहे हैं रचनात्मक विकास की, हम रचनात्मक विकास करके एक प्रौढ़ बन गए, यानी कि हम एक मैच्योर पर्सनालिटी के रूप में जो है वो आ गए। मैच्योर पर्सनालिटी के रूप में आने के पश्चात हमारे सामने एक टर्म आया, क्योंकि आपको भी पता है हर एक जगह पे जब भी हम ग्रोथ चार्ट को लेते हैं, यानी कि हम कोई भी ग्रोथ चार्ट ले लें, एक नॉर्मल सा, आप ये साइकोलॉजी छोड़िए, आप ज्योग्राफी में जाइए, आप इकोनॉमिक्स में जाइए, कहीं पे भी आप जाते हैं तो आप ग्रोथ चार्ट बहुत इजीली देख सकते हैं। अर्थात जो वृद्धि का जो ग्राफ होता है उसको आप मेजर कर सकते हैं। जो वृद्धि का ग्राफ होता है ऊपर जाता है, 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 और एक समय ऐसा आता है कि वो ग्राफ बिल्कुल सेचुरेटेड हो जाता है, अर्थात रिक्वायरमेंट ही उतने की थी, अब उससे ज्यादा कुछ है ही नहीं करने को। वहां के बाद जो है क्या होता है, डिक्लाइन वाला फेस हमारे सामने स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो वो डिक्लाइन वाला फेस क्या होता है, ये हमारा प्रौढ़ावस्था से वृद्धावस्था की प्रवृत्ति, ये क्या होती है, विनाशात्मक विकास की निशानी होती है। और इस समय पे क्या होता है, सीखना कम हो जाता है। सीखना क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और वो जो हमारा जो एक, अ, सीखना जब कम हो गया तो जब हम विकास की बात करते हैं तो वो कौन सी अवस्था में होता है, वो डिक्लाइन फेज में होते हैं। अर्थात आपने जो सीखा है वो फिर धीरे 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 क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव, ये दो तरीके के विकास होते हैं जिनका एक निश्चित क्रम होता है बाल विकास के अंतर्गत। इनको फॉलो करके जो है आगे इंसान बढ़ता है और अपने जो है वो विकास को क्या करता है, मजबूत करता है। हमने जब दोनों टर्म्स की बातें की, यानी कि हमने डिस्ट्रक्टिव की भी बात की और हमने आ, आपके जो है डिस्ट्रक्टिव की भी बात की और कंस्ट्रक्टिव की भी बात की। अब ये जो हमने कंस्ट्रक्टिव की बात की, ये जो कंस्ट्रक्टिव जो हमारा विकास होता है, कंस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट होता है, ये हमारे को कहाँ ले जाता है, ग्रोथ की तरफ ले जाता है। ठीक है, ये हमें कहाँ ले जाता है, ये हमें ग्रोथ की तरफ अर्थात वृद्धि की तरफ ले जाता है। और जो हमारा डिस्ट्रक्टिव पॉइंट होता है या डिस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट होता है, ये हमारे को डिक्लाइन की तरफ ले जाता है, जिसे हम बोलते हैं हार्स। ठीक है, जो हमारा ग्रोथ है वो हमेशा क्या होगा, ग्रोथ हमेशा क्रमिक होगा, जिसमें नीचे से ऊपर की तरफ, सरल से कठिन की तरफ, इस तरीके से होगा। जो डिक्लाइन होगा वो क्या होगा, हमारा कठिन था उससे फिर हम सरल की तरफ आ रहे हैं। ऊपर जितना सीखा था या जितना ज्यादा सीखा था उनको हम भूलने लगे, हमारी क्षमता नहीं है उनको वापस कंटिन्यू करने की, अब वो धीरे-धीरे लुप्त हो रही हैं, हमारा शरीर साथ नहीं दे रहा है, हमारी एनर्जी हमारा साथ नहीं दे रही है। तो ये दो टर्म्स हमारे पास आते हैं, अर्थात ग्रोथ और डिक्लाइन। ये हमारे जो परिवर्तन होते हैं, जो हमारा विकास का प्रोसेस है, विकास के प्रोसेस यानी कि विकास की प्रक्रिया का जो है ये दो भाग होता है, कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव। अब एक चीज और हम लोग बात करना चाहेंगे, मैं एक टर्म और आपके सामने जब आई हूं तो एक और टर्म छोटा सा है, उसको हम लोग डिस्कस करने के बाद जो है वो इस क्लास को एंड करेंगे। जब हम बाल विकास की बात करते हैं तो बाल विकास हमारा जो है बेसिकली इसके कुछ चरण बताए गए हैं, मैं यहाँ पे आपको मेंशन कर देती हूँ। बाल विकास के चरण। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि जो अभी हम लोग ये जो पढ़ रहे हैं इसमें किसी भी तरीके का टिपिकल कोई टर्मोलॉजी, किसी भी थिंकर या किसी भी साइकोलॉजिस्ट या किसी भी एजुकेशनिस्ट, इनके किसी भी के भी हमने पॉइंट ऑफ व्यूज नहीं लिए हैं। ये नॉर्मल से टर्म्स हैं जो व्यवहारिक रूप में आपको जानना चाहिए और मैंने कोशिश की है कि व्यवहारिक रूप में मैं आपको ये सिखा पाऊँ। बाकी जो हमारे टर्म्स हैं, जो साइकोलॉजी विषय है, चाहे child psychology है चाहे एजुकेशन साइकोलॉजी से है, वो हम लोग टर्म्स आगे पढ़ेंगे, बट समझने के लिए आपको व्यवहारिक रूप से इनको समझना बहुत आवश्यक है। तो जब हम बात करते हैं बाल विकास के चरण की, एक साधारण से टर्म्स में अगर हम लोग लेते हैं तो बाल विकास का चरण जो है हमारे तीन स्टेप्स क्रिएट करता है। ठीक है, बाल विकास का जो हमारा चरण है वो तीन जो है वो स्टेप्स यानी कि तीन स्तर को सुनिश्चित करता है। जो पहला स्तर होता है इसको हम बोलते हैं उत्पत्ति। उत्पत्ति से तात्पर्य है हमारा ओरिजिन। ओके, जो पहला स्टेज है हमारा उसे हम क्या कहते हैं? उत्पत्ति। दूसरे स्टेप में आते हैं, उस स्टेप में होती है हमारी वृद्धि, जिसे हम बोलते हैं ग्रोथ। ठीक है, और तीसरा जो है, जो फेज हमारे पास आता है उसे हम बोलते हैं अपकर्ष अर्थात फॉल। अब ये तीन जो है हमारे पास स्टेप्स हैं, यानी कि तीन चरण हैं बाल विकास के। सबसे पहले जो है हमारी उत्पत्ति, <clears throat> हमारी उत्पत्ति होती है। बाल विकास जो है वो कैसे उत्पन्न हुआ या बाल विकास में किस तरीके से जो है जितने भी विकासात्मक कार्य हैं वो हमारे उत्पन्न हुए। उसके बाद हमारी वृद्धि किस किस तरीके से हुई और वृद्धि के बाद जो है हमारे पास अपकर्ष वाली भावना कब आई। जब हम इन तीनों को देखते हैं, ठीक है, जब हम इन तीनों स्टेजेस को देखते हैं तो अगेन हम इनको मिला करके हमारे क्या कहेंगे, विकासात्मक, विकासात्मक प्रक्रिया की बात करेंगे। हम क्या करेंगे, इन तीनों फेजेस को लेकर के हम विकासात्मक प्रक्रियाओं की बात करेंगे और तीनों स्तरों को या तीनों चरणों को मिला करके हम ये विकासात्मक प्रक्रिया क्या करेंगे, बाल विकास के अंदर कंटिन्यू करेंगे। और अभी मैंने आपको बताया है कि ये जो प्रक्रिया है बाल विकास की, ये सॉरी विकास की, ये हमारे पास दो रूपों में है। एक है हमारा क्या है, कंस्ट्रक्टिव और दूसरा है हमारा डिस्ट्रक्टिव। ठीक है, तो ये हमारे जो है ये टर्म्स जो है वो आगे तक इसी तरीके से फॉलो होंगे। ये हमारा जो है ये साइकिल हमारा इस तरीके से चलता है, यानी कि इनमें जो है वो क्रमिक परिवर्तन देखे जाते हैं, ये क्रमिक रूप से ही चलता है। ऐसा नहीं है कि पहले अपकर्ष हो गया उसके बाद वृद्धि हुई उसके बाद नहीं। सबसे पहले आपको भी पता है किसी भी टर्म को हम लोग जब पढ़ना चालू करते हैं या अपने व्यवहारिक लाइफ में भी देखेंगे तो सबसे पहले जो है कोई भी वस्तु, कोई भी सर्विसेज, कुछ भी आप देखेंगे उनकी क्या होती है, उत्पत्ति होती है, अर्थात वो ओरिजिनेट होता है। देन धीरे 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 वो ग्रो करता है और जब भी उसका एक सैचुरेशन पॉइंट आता है, हर वो ग्रोथ क्या होता है, अपकर्ष, फॉल या डिक्लाइन में परिवर्तित होता है। दोस्तों आज हमने जो है बेसिकली एक छोटा सा टॉपिक जो है वो पढ़ने की कोशिश की, हमने समझने का प्रयास किया कि bal vikas की अवधारणा बेसिकली क्या होती है। अलग-अलग मैंने आपको बताया कि किन-किन विषयों में इस टॉपिक को आप प्रयोग में ले सकते हैं और आप इसको पढ़ सकते हैं। आगे के टॉपिक्स में हम bal vikas के और भी जो है वो, अ, विभिन्न प्रकार के जितने भी, उम, टॉपिक्स हैं हम उनका अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए जितना हो सके। मैंने अभी तक किसी को ये बात नहीं बोली, बट इस वीडियो में मैं आपको कहना चाहती हूँ कि जितना आप इसको शेयर कर सकते हैं आप इसको शेयर कीजिए, देखिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने जो भी साथी, जो भी आपके फ्रेंड हैं जो इस विषय से रिलेटेड अर्थात child psychology यानी कि bal manovigyan और शिक्षा मनोविज्ञान एजुकेशनल साइकोलॉजी से रिलेटेड किसी भी तरीके के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आप उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइए और उनको चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सो, अ, होप आपको ये समझ में आया होगा। जो भी आपकी कोई क्वेरी होगी आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और जबरदस्त रहिए। Bye bye.